उत्तिष्ठ जागृत प्राप्य वरान्निबोधत। उठो, जागो और तब तक न रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। स्वामी विवेकानंद ने इस प्रसिद्ध सूत्रवाक्य के माध्यम से अंधविश्वास, कुरीतियों, बुराइयों, अशिक्षा एवं आलस्यता के अंधकार में डूबी मानवता को इनसे बाहर निकालकर ज्ञानार्जन की प्रेरणा दी। वे चाहते थे देशवासी समस्याओं से डरे नहीं, उनके समाधान का रास्ता ढूंढे। उनका संपूर्ण जीवन पिछड़े लोगों को ऊपर उठाने एवं समाज में फैली बुराइयों को दूर करने के लिए समर्पित रहा। स्वामी जी के महान तेजस्वी विचार हमारे अंदर नई ऊर्जा का संचार करते हैं और हमें प्रेरणा देते हैं अपनी शक्ति को पहचानने और आत्मविश्वास को जगाने की। आत्मविश्वास को प्रबल करते उनके ये विचार सुने। आत्मविश्वास खो देना ही मृत्यु है। संसार का इतिहास उन थोड़े से व्यक्तियों का इतिहास है जिनमें आत्मविश्वास था। यह विश्वास अंतःस्थित देवत्व को ललकार कर प्रकट कर देता है, तब व्यक्ति कुछ भी कर सकता है, सर्वसमर्थ हो जाता है। असफलता तभी होती है जब तुम अंतःस्थित अमोघ शक्ति को व्यक्त करने का यथेष्ट प्रयत्न नहीं करते। जिस क्षण व्यक्ति अथवा राष्ट्र आत्मविश्वास खो देता है, उसी क्षण उसकी मृत्यु हो जाती है। अपनी ओजस्वी वाणी में आत्मशक्ति के जागरण की प्रेरणा देते हुए कहते हैं, ब्रह्मांड की सारी शक्तियां पहले से हमारी है, वे हम ही हैं जो अपनी आंखों पर हाथ रख लेते हैं और फिर रोते हैं कि कितना अंधकार है। साथ ही यह भी कहते हैं, मेरे युवक बंधुगण, बलवान बनो, यही तुम्हारे लिए मेरा उपदेश है। गीता पाठ करने की अपेक्षा फुटबॉल खेलने से तुम स्वर्ग के अधिक समीप पहुंचोगे। मैंने अत्यंत साहसपूर्वक ये बातें कही हैं और इनको कहना अत्यावश्यक है, कारण मैं तुमको प्यार करता हूँ। मैं जानता हूँ कि कंकड़ कहाँ चुभता है। मैंने कुछ अनुभव प्राप्त किया है। बलवान शरीर से और मजबूत पुट्ठों से तुम गीता को अधिक समझ सकोगे। सफल होने का सबसे बेहतरीन तरीका जो स्वामी जी ने हमें बताया है, वाकई गागर में सागर है। वे कहते हैं, एक विचार लो, उस विचार को अपना जीवन बना लो, उसके बारे में सोचो, उसके सपने देखो, उस विचार को जियो। अपने मस्तिष्क, मांसपेशियों, नसों, शरीर के हर हिस्से को उस विचार में डूब जाने दो और बाकी सभी विचार को किनारे रख दो। यही सफल होने का तरीका है। वैसे तो प्रेम को परिभाषित नहीं किया जा सकता, लेकिन स्वामी विवेकानंद की प्रेम के प्रति यह अभिव्यक्ति अपने आप में पूर्ण है। आप भी सुने। प्रेम विस्तार है, स्वार्थ संकुचन है, इसलिए प्रेम जीवन का सिद्धांत है। वह जो प्रेम करता है जीता है, वह जो स्वार्थी है मर रहा है। इसलिए प्रेम के लिए प्रेम करो, क्योंकि जीने का यही एकमात्र सिद्धांत है। वैसे ही जैसे जीने के लिए सांस लेते हैं।
भाग्य के भरोसे न बैठकर स्वयं अपना भाग्य विधाता बनने की प्रेरणा देते हुए स्वामी जी कहते हैं, हम जो बोते हैं वह काटते हैं, हम स्वयं अपने भाग्य के विधाता हैं। हवा बहती है तो वो जहाज जिनके पाल खुले हैं हवा से टकराते हैं और अपनी दिशा में आगे बढ़ते हैं, पर जिनके पाल बंधे हैं वो हवा को पकड़ नहीं पाते। क्या यह हवा की गलती है? शिक्षा पर कहे गए उनके महान शाश्वत विचार देश काल सीमाओं से परे सदैव सत्य व सार्थक है। जैसे, शिक्षा का मतलब यह नहीं कि तुम्हारे दिमाग में ऐसी बहुत सी बातें इस तरह ठूंस दी जाए जो आपस में लड़ने लगे और तुम्हारा दिमाग उन्हें जीवन भर हजम न कर सके। जिस शिक्षा से हम अपना जीवन निर्माण कर सके, मनुष्य बन सके, चरित्र गठन कर सके और विचारों का सामंजस्य कर सके, वही वास्तव में शिक्षा कहलाने योग्य है। यदि तुम पांच ही भावों को हजम कर तदनुसार जीवन और चरित्र गठित कर सके हो तो तुम्हारी शिक्षा उस आदमी की अपेक्षा बहुत अधिक है जिसने एक पूरी की पूरी लाइब्रेरी ही कंठस्थ कर ली है। श्रद्धापूर्ण शिक्षा की आवश्यकता पर जोर देते हुए स्वामी जी कहते हैं, हमें जो कुछ चाहिए वह यह श्रद्धा ही है। दुर्भाग्यवश भारत से इसका प्रायः लोप ही हो गया है और हमारी वर्तमान दुर्दशा का कारण भी यही है। एकमात्र इस श्रद्धा के भेद से ही मनुष्य मनुष्य में अंतर पाया जाता है, इसका और दूसरा कारण नहीं। यह श्रद्धा ही है जो एक मनुष्य को बड़ा और दूसरे को दुर्बल और छोटा बना देती है। अंत में स्वामी विवेकानंद के इस बेशकीमती सीख के साथ आपसे विदा लेना चाहूंगा। चालाकी से कोई महान कार्य नहीं होता। पूर्ण सरलता, पवित्रता, विशाल बुद्धि और सर्वजयी इच्छा शक्ति, इन गुणों से संपन्न मुट्ठी भर लोग काम करें तो सारी दुनिया ही उलट पुलट हो जाएगी। निश्चित रूप से आज संपूर्ण विश्व को स्वामी विवेकानंद के इन वैचारिक ओजस्विता की अत्यंत आवश्यकता है। उनके बताए विचारों पर अमल करके ही हम सुखी, समृद्ध, सफल व स्वस्थ जीवन जीने की राह आसान बना सकते हैं। साथ ही देश, समाज व परिवार की उन्नति में योगदान दे सकते हैं। धन्यवाद। तो दोस्तों, स्वामी विवेकानंद के इन महान विचारों को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से ज्ञान बढ़ता है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर लिखें। साथ ही किस पर्सनैलिटीज़ के बारे में ऐसी वीडियो चाहते हैं हमें जरूर बताएं। आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। सकारात्मकता व रचनात्मकता से परिपूर्ण जीवन बदल देने वाले वीडियोस आपको लगातार मिलती रहे, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। साथ ही नोटिफिकेशन वाली बेल ऑन कर लें। नई शक्ति व नई प्रेरणा के साथ फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। टिल then खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, समृद्ध रहिए। धन्यवाद।